चली अवाज आ रहे हैं एक बात सभी लोग कमेंट कर दीजेगा इसग कप लो बात सभी लोग कमेंट कर दीजे है फिर हम लोग क्लास की स्टार्ट करते हैं करना कोRrit कर नीच दिए गया है करहाई रिग्वेद में किस नदी को माति तमा देवी तमा और नदी तमा कि नदी को माते तमा देवी तमा के नाम से सम्मुधित किया गया है अब यह क्या पिख गया है अगे मड़ी एक और पूछ नाम से पूछा गया है कि जैन धर्मे पूर्ण ग्यान के लिए किस सब्द का उल्ले किया गया है थोड़ा फास तरीके से यहाँ पर स्वाल करेंगे और आप सभी लोग वई याँ वीडियो को लाइक से जरू कर दीजेगा ठीक है ना जितने लोग जुड़ते हैं यहाँ पर आगे बड़ी एक कोशन आप से गला पुछा गया है कि मगद की प्रथम राजधानी कौन सी थी मगद की प्रथम राजधानी जो आपकी थी इन में से कौन थी कोशन नमबर थरीके ओप्शन लोग करना है और आप्शन क्या हो जाएगा दोसते जाद है कि इसकोशन जिसका नमबर थाराजधार जो आपका क्या है यहाँ पर गिरिय्वरेज अर्थार राजधार जो आपका है यह मगद की दोसतों क्या थी आपकी प्रथम राध्धानी थी आपसन आपका सी नमबर न राइट हो जएगा दोसतों पुरानों के अंसास देखा जाए तो ब्रद्रत हना कौन ब्रद्रत है इस वंस का सासन करने वाला पहला राजवंस था तो इसका जो आपसन है आपका सी नम्बरें राइट हो जाएगा यहाँ पर आगे बड़े एक क्वेशन आप दिया गया है मैमूद गजनवी के सोमनाथ अभियान के समय चूल राज का जो सासक था इन में से कौन था मतलब दोस्तों देखा जाए जो मैमूद गजनवी के साथ सोमनाथ अभियान हुआ था उस समय चूल सासक इन में से कौन था बहिए गुड मॉरिंग सभी को गुड मॉरिंग सभी हUNGते रही है मुस्कुराते रही है यहां पर देखे गर बात करते हैं तो आपसे दी हो जगा राजिन प्रतं कौन राजिन प्रतम जिसको आपसन आ रहा है बिलकुल राइट हो जाएगा देखा जाये तो 1012-1044 तक यहां पर इसका सासन रहा था दोस्तों और इसी के समय दोस्तों देखा जाए तो मेहमुद गजिनुई ने सोमनात पर अभियान किया था और सोमनात मंदिर को दोस्त किया था लूटा था देखें ना आगे बड़े ये को सनाफ सिगला पूछा गया है कि अकबर ने नया धर्म दीन ए इलाही सम्वत बोल देता सम्वत तो मतलब कह सकते हैं कि दीन एलाही एक परकार से जो आपका 1583 में चलाया गया था और धर्म ही स्टाट हुआ था 82 में ठीके आगे बड़े एक कोशन आप से दिया गया है क्या रहे कांग्रेश की त्रिपरी अधिवेशन के बाद सुभाद स जो दोस्तो याद रखेगा ये कांग्रेश की कारेकारणी समिती के गठन पर हो गया था मतलब आपसन जो आपका है यहाँ पर एनमबर हो जाएगा हाना यहाँ पर जो आपका बनेगा एनमबर इसका राइट हो जाएगा दोस्तो इस विवात के परशाथ क्या हुआ सुभासन बोस ने ट्याग पत्र दे दिया था और 1949 में फारवर्ड ब्लाकी स्थापना कर दिया था कब किया था तो फारवर्ड ब्लाकी स्थापना 1949 में किया था यह भी कोसन आपको जरूर नोट करना है खुश रही है चलिए आगे बड़िये कोसन आप से एगला पूछा गया है और आप से कह रहा है कि 1905 में बंगाल विभाजन किस वाई सराई ने किया था 7 को अपसन यहापर आपका B हो जाएगा यदर रिखेगा लाड करजन जिसको अपसन आ रहा है दीनमबर लाड करजन आपका अंसर राइट हो जाएगा गोशना जो आपके होई थी, वो 20 जुलाई को होई थी जो कि 1905 1905 को हुई थी याद रिखे गोशना होई थी है न, वहीं पर 16 अक्टूबर 1905 सी क्या होई था 16 अक्टूबर 1905 सी क्या हो गई थी ये आपक लागू हो गया था यहाँ पर आगे बड़ी एक कोशन आप से दिया गया है कि मातमा गांधी किस वर्स दप्रवासी भारती दिवसें मना जाता है तो 22 वर्सों तक आपके रहे थे हना ये कहे थे आपके 1813 में लगबग गये थे और 15 में आये थे लगबग 22 वर्सों तक आपके ये रहे थे और दिखा जाए तो दच्छिन अफ्रीका में वो पहले भारती बैरिस्टर थे यहाँ पर आगे बढ़े एक क्वस्न आप से दिया गया है देखें यहाँ पर दिया गया है किन्यम से कौन एक साइस मेले थे तो देखो ब्रह्म समाज लाला लाच पत्राय आपका दिया जोकि गलत दिया है होना चाहिए क्या राजा राम मुहान राय होना चाहिए यहां पर देवेंद्र नात हो जाएगा यहां पर सत्य सोधा का आपका जियतिवा फूले होता है तो यह भी आपका गलत हो गया है तो आपसम दोस्तों आपका D number is right हो जाएगा Servant of India Society दोस्तों यहां पर दिया गया है कि गदर पत्र का प्रथम अंक किस भासा में प्रकासित हुआ था कोशन मर्दस आप से कहा रहा है कि गदर पत्र का प्रथम अंक जो है वो किस भासा में प्रकासित हुआ था तो दोस्तों यह आपके उर्दू भासा में प्रकासित हुआ था समनेगा यहां पर ही नंबर है राइट हो जाएगा और यह 1913 में हिंदुस्तान गदर पार्टी द्वरा यह सताहिक पत्र आपका निकारा गया था यहां पर आगे बढ़ते हैं कोशना आप सिगला पूछा गया है आयुद्ध्या किस नदी के तड़ पर आपका इस्तित है ऐसे मेंटूर बांध किस नदी पर बनाया गया है मेंटूर बांध किस नदी पर बनाया गया है कोशन नमर बारा लॉक किया जाए मेंटूर बांध के बात करते हैं दोस्तों यह आपके कावेरी नदी पर बनाया गया दोस्तों मेंटूर बांध यह बड़े बांधों में से आता ह तमिलनाडु में आपका इस्थित है हना इसका जवासा नहीं है आपका नम्बर निर्टो अपकर जित्वाम है गंगोतरी है कि tayारना लेकिन जुआपका दिया कंचन जंगा तो यहा बताईएगा कंचन जंगा क्या हुत्तराखंड में है तो आप कह support अधर यह है वर्या तो दोस्तो आप कहेंगी सर इसका जो आपसन मनेगा वह भी हो जाएगा प्राइद यूपी खंड का ही आपके दोस्तो नोट कर लीजेगा ठेक है ना आगे बड़ी एक क्वेशन आप सिगला पूछा गया है कि गरीबी हटाओ कनारा कौन सी पंचवर्सी उजना के दौरान दि हटाओ कनारा यहां पर दिया गया था ओप्सन राइट हो जाएगा यहां पर आप कसी नंबरें राइट हो जाएगा बहुत अच्छे और इतनी फास तरीके से आप लोगों के जब जबाब आते हैं तो हमें बड़ी खुसी होती है कि नहीं हैं आप लोगों के अंदर भी वो उर्जा वो एनरजी भी है जिस स्पीड से हम पढ़ाते हैं उस स्पीड से आप लोगों को समझ में आता है और लगातार मेनत करने का फल भी आपको मिलता है दोस्तो बारत में आपरेशन फ्लड अर्था सुईत करांती के जनक के रूप में किसे जानते हैं दोस्तो यह हैं ड सिल्ड सिखला पूइब थी भारत ने डबलु टीओ कि जो सदस्ता ग्रहन की थी कब की थी भारत ने डबलु टीओ की सदस्ता है ड्रहन किया था आपको च्छन देना है आपको अंसर है यहापर भी राइट क्या हो जगा अठारा नंबर को उप्सन लॉक किया जा जाए तो दोस्तों आपसं में से राइट क्या हो जगा इनमर यह आपके करण हुआ था एक जन्वरी उनिस उन्चास जो कि आपसन आपका लगबग सभी का जवाब है यहापर सही आ चुका है अगर हम आपसे पूछें कि इसका मुख्याले सरुथम कहा था तो आपके कलकत्ता में था सबसे पहले कहा था कलकत्ता में था दोस्तों याद रखेगा चलि समयधान सभाकिर समयधानिक सलाह कारें पूंचा है और आपका जवाब इनुस्तों राइट हो जाएगा आपका सानुचेद विदिके समच समानता का अधिकार देता है विधी के समझ समंता अर्थात विधीम के मामले में सभी को का जो कानून होगा नया होगा सबको बरावर मिलेगा और ये सबको बरावर मिलेगा दोस्तों यह कहा गया है आपके किसमें समता कदिकार है ना तो समता कदिकार आटिकर नंबर आपका 14 इस कंसरें राइट हो जएग राश्ट्री महत्यकि इस्थान और इसमार्खों के रच्चा करना प्राकर्टिक वातवलना और स्वर्चल प्रीनाद्दारम्में क्वेज़ाइं अपंपर 25 लॉपक्रोप का लिए नाथ बाल, फूसर दीट के 7 माुतbelsोस 죽तऊ पर 10 और 25 सल फज़ाечकर जो आपकी है दोस्तों किस पर आपकी नीथ है अमने बताया है सबसे पावरफुल होती है जनता अना जनता जो होती है वो सबसे पावरफुल होती है तो यहाँ पर जो अंसर आपका है यहाँ पर आपका भी नमबर है इसका राइट हो जाएगा दोस्तों क्योंकि भारत का जो स रासी छेत्र है उनमें सरवाधिक प्रतिनिक जो हो सकते हैं वो आपके कितने तो आप कहेंगे सरवाप्षन बी हो जागा दोस्तों याद रिखेगा बीस सदस कितने बीस सदस यहाँ पर अंसर राइट हो जाएगा आगे बड़ी एक वस्थापन है वेग है बल भी है लेकिन ज परिमार काही बहुता है दिसा तो होती नहीं है जब दिसा नहीं होती है तो आपस्षण का डि attends मिंटक करना है आप कहाँगे संदक वाइटों को लाजी, मतरब अपसमरन दिखा जाए तो आपको यहां पर राइट हो जाएगा नूर कर लीजजीगा हाना, यहां पर दोस्त वाइको लाजी में किया होता है, तो इंटोमो लाजी में होता है, कीट पतंगे बगर आते हैं यहाँ पर अरनीथो लाजी में क्या होता है तो पच्छीयों कध्यान होता है क्या होता है पच्छीयों कध्यान क्या आता है और वहें पर फाइको लाजी में क्या होता है सैवाल कध्यान करते हैं किसका सैवाल कध्यान करते हैं तो तीनों पॉइंट आपके केलियर हो गया इकाइनो डर्मेटा आपका हो जएगा अर्थात सूल चर्मी संग का ये प्राणी है यहाँ पर जो आपका अंसर है वो आपका भी इसका राइट हो जएगा वहें पर एनलीडा में कौन आते हैं एनलीडा में आते हैं जिसे केचुआ होता है ना क्या होता है जो किचुआ होता है वो एने लीडा में आपका आता है दोस्तों यह आप आर्थो पोड़ा में क्या आते हैं तो आर्थो पोड़ा में जैसे आपके कीट वगरा होते हैं रेसम कीट के हो गया रेसम का कीट हो गया यह आपर मदवक्ती हो गया यह इसमें आते हैं इसका अंसर आपका भी नमर है, राइट हो जएगा, नेस question को रातने question दिया गया है, कि आम का वैग्यानिक नाम पूछा गया है, अब आप बताएगा, आम का वैग्यानिक नाम है, इन में से क्या हो जएगा, चलिए भई, बताएगा कि आम का वैग्यानिक नाम होगा, इन में स कर रहे हैं तो यह आप लोग सभी लोग लाइक सर करते हुए चलेंगे थोड़ा अच्छा लगने लगे आपको भी लगे और हमें भी अच्छा लगे कि नहीं हमारा सपोर्ट आपके लिए और आपका सपोर्ट भी हमारे लिए हैं दोस्ते आपर आम का वैग्यानिक नाम अगर लिए आप के तो आपका हुजी है तो मेगी फियरा इंडिका कौनसा यहां पर आपका मेगी फियरा इंडिका इस कंसर राइट हो जाएं दोस्तों यहां पर आपका दिया गया थे कौन से दीआ गया हैंす दएवा की की पैचान करना है अब आप देखेंगे कि 50 आप्षान है यहांपर क्या हो जैगा दोस्तो यहांपर पर दिया है मैं सारी रात यहां पर जोस्ता जो आपकर सी वाला दिखा जाए ज्यादा वेश्ट हो जाएगा मैं सारी रात जाकतरा भर लगाने क्यों अब का यहां पर नहीं पड़ेगी ठीके किलियर है आगे बड़ी एक कोछन आप से पूछा गया है कि निमने कित सब्दों म कि निमन में से स्रम망 सुत्विनार्थतक सब्दों को पेचान करना है यहां पर अली दिया हो और आली दिया गया है दोस्तों यहां पर जो आपकर अंसर है वापको क्या हो edda है जलेстранा ऑप गया होगा इससका हो सकता है दो अली आत्थात्त भौरा हो गया और सखी हो गया होना, तो यहां पर जो आपका अंसर बनेका, और राइट आपका यह नंबर है, इसका हो जाएगा दो, यहां पर आगे बड़ी एक कुछ न आपसिकला उम्म पूछा गया है, कि करकस का विलूम इन में से कौन सा होता है, दोस्तों बताना है, करकस का विलूम यहां का राइट हो जाएगा दोस्तों नोट कर लिजेगा ठीक है ना किलियर है विनम्बर सब्द किलियर है यहां पर आगे बड़ी कोशन आप से गलाप पूछा गया है कि तथायो सब्द का संद्विच्छी दिन में से कौन सा है तो आप कहेंगे तथा धन एयो क्या तथा धन होता है तो तथा धन हो है कहीं पर आपसन में यहां पर देखें ऑप सब्द करना है तथा धन एपसन आपका बनेगा यहां पर डी नंबर हो जाएगा दोस्तों हना आएका मातरा है और यह की मातरा 2019 का डेविस कप जीता था दोस्तों यहां पर देखे आपका जो अंसर बनेगा यहां पर राइट इन में से क्या हो जाएगा दोस्तों बताना है कि 2019 का जो डेविस कप जीता था वो किसने जीता था दोस्तों यह 19 की बात कर दिया है वो इस इतना पुराना पूछेगा नहीं पर आगे बढ़ते एक कोशन आप से गला दिया गया है कि प्रशिद्ध संगीत कार उस्ताद जाकी रुसायन की संगीत वाधियन से संबंदित हैं हमेशा से एक कोशन आपको मिलता आ रहा है कि जाकी रुसायन जो आपके हैं वह यह एक तबला वाधक है और अपसन देखे आप स्ताद बिसमिल्ला खां क का नाम प्रिशिद्ध हैं रहा हैं तो स्रैमिक दिवस मनाते हैं यहाँ पर आगे बढ़ी कोशन देखे आगया है कि लचिदीव के राधधानी इन में से कौन सी है लचिदीव के राधधानी पूछा गया है चआप्सन को लौग करना है आप कहेंगे सरलक्षदीव के राध्धानी कवारती है क्या है कवारती है और कवारती है आपके सिनमर पर है वहें पर लेह के राध्धानी क्या है लद्दा के आप लोग जानते होंगे आगे बड़ी यह कोसंन जागया है ओडम किस राजी का प्रमुक्ते होार है बताना है कि जो ओडम है किस राजी का प्रमुक्ते होार है आपसो को लोग करना है यहाँ पर देखा जाए तो हमने आपको बताया था O और K हाना o के दोस्तो आपका ओडम हो जाएगा केरल जो के आप समने हैँ आपका यह नमर है राइट हो जाएगा वना यह एक राजा थे बली उनके स्वागत के रूप में यह मनाया जाता है दोस्तो गोवा में एक बहुत ही अच्छा आपका तेवार होता है कार्णविल क्या पूछ लेता है याद रिखे यह आपका है गोवा का और हारन बिल पूछ लेता है हारन बिल तब आपका क्या हो जाता नागा लेंड हो जाता ठीक है ना और बढ़िया पर्शे मंगाल में दुर्गा पूजा बहुती प्रिसित है चले आगे बड़े यह कोशना आप सिगला पर है ऑप्सन बी श्री नगरिस कंसर है राइट हो जाएगा यहाँ पर आगे बढ़ते हैं कोशना आप सिगला पूछ आगया है पदमावत के लेखक इन में से कौन है पदमावत के जो लेखक है इन में से कौन हो जाएंगे 87 को अपके अपके मलिक मुहमद जैसी मलिक मुहम ठीक है आगे बढ़ यह कोशना आप से दिया गया है आईरवेज से सम्मधित गरंथ कौन सा है आईरवेज से सम्मधित जो गरंथ है यहाँ पर कौन सा हो जाएगा तो वहिया यह है आपका चरक संयता क्या चरक संयता है दोस्तों जो कि एक आईरवेज है यहाँ पर दोस्तो पर चीनी का कटोरा जो कहते हैं पंजाब दोस्तों पांच नदियों की भूमी कहा जाता है तो दोस्तों सिलकान वैली जो कि आप दे सकते हैं बैंगलूरू में है जिसका अपका बनेगा एंबरे राइट हो जाएगा दोस्तों दोस्तों जीलो कनगर कहते हैं आपके नैनी ताल और उधायपुर लगनों को कहते हैं अराम से और ध्यान से आपको पढ़ना क्योंकि हमारे हर एक मोडल पेपरBen हम आपको वो चीछ देते हैं जो आपकी सलेवस में है जो इस्टैटिक जीके वगणर हो गई उसको हम यहाँ पर से सुनते रहे, आपके दिमाग में फिड हो जाएगा पुरी तरीके से, देखे भारत के पड़ोसी देशों से, पहला पुएंट है भारत यूम चिन की भी सीमारे खाया है, तो आप कहेंगे भारत और चिन की भी सीमारे लिए जिएका याद रिखेगा वूटान के संसत का नाम क्या है याद रिखेगा तुंक्सडू हो जाएगा और एगना दिया यहाँ कि मालदीव के संसत का नाम वेरी वेरी इंपी कोष्ण है यहां रिखें मालदीव की संसतका नाम मजलीश है क्या है माजलीश हो जाएगा अब नीद आ रही है अईसे कैसे निद आ जाएगी आसे हम तेश से अल्ला मार रहे हैं कि जो सोर आओगा वो भी जग जाएगा तो विश्या काँजी मुद्रा जारी करने वाला पहला देश आपका और अगरा है कहरा है आपसे विश्टु का स्वरवाधिक जन संख्या वाला देश कौन है तो यहाँ पर चीन है लेकिन यहाँ पर अभी क्या है मदवेद एक आपका आया था लेकिन दोस्ते यादर के यह भारती जो आपकी संसद है अना मतलब किन सरकार कहती है कि भारत जो साकिस्तान की वीचे रेट किलिग रेखा है जो कि सीमान निरधारन करती है यहाँ पर दिया गया हे कि लहासा चो आपका है ौरorविडियन शिटी कहा Вас आहे और अगला दिया गया है कि बर्मा का नया नाम पूछा गया है तो बर्मा का नयाम क्या हो जएगा यहाँ पर मियमार हो जएगा यहाँ पर अगला दिया गया है कि सूरिक किरण दोस्तों जाद रिखेए कि युद्ध अभ्यास है सूरिक किरण ये सूरी किरन युद अभ्यास से जोस्ते याद रिखेगा नेपाल और भारत की बीच एक सैन अभ्यास है बहुत ये MP कोशन ने पूछा भी गया है और अगला कुण दिया गया है कि सिलंका को पहले किस नाम से जानते थे अभरत के थे पाकिस्तान की गुप्तिछर सन्स्था क्या है अब आप लोग जाते हैं इसा प्राइश का भारत कीक्या अब तो आपका कोई भी जिम्मेदारी होती है आई एसाइ प्रडाल दे जाती है यहाँ पर आपक पाकिस्तान की गुपतिचा संसता है और कहरा है सिंगापूर की राधधानी क्या है तो आप कहएंगे सिंगापूर है और आप पूछेंगे यहां चलता क्या है तो आप कहेंगे डॉलर चलता है होंग कॉंग का आपका जो मसाज है बहुत प्रसिद है याद रिखे थाई मसाज कहा है वो आपके होंग कॉंग का है और दोस्तों याद रिखेगा यहां की राध्धानी है विक्टोरिया क्या है विक्टोरिया है डॉलर यहां की मुद्रा है ब्रुनेई दोस्तों याद रिखेगा ब्रुनेई की राध्धानी क्या है तो आपकी ब्रुनेई की राध्धानी है बांदर सेरी जो की बेगान है और यहां की मुद्रा भी क्या है डॉलर है अगला दिया गया है आपसे अगाना क्या रहा है गुवाना की राध्धानी क्या है तो गुवाम की राध्धानी है अगाना है ताइवान की राध्धानी वेरी वेरे अंपी है जिसमें आई अंपी लगा दें वो आपको नोट कर लेना ह याद रिखे ताइवान की राध्धानी है ताइपे क्या है ताइपे है और सीरिया की राध्धानी वेरी वेरेंपे है सीरिया की राध्धानी है क्या है दमसिक है दमसिक हो जाएगा और दोस्तों याद रिखेगा कि यहाँ पर दोस्तों जो आपका सीरिया है यहाँ पर पाउ कि राधानी क्या है काईड Sports City है क्वैट सिटी है क्वैड इंचलती है तो मनामा और यहां पर चलता है दिणार ऑमान कि मसकट बिल्कुल पाइमपे इसको नोर करिएगा वीवी आई है आपका याद रिखेगा कि उमान की राध्धानी क्या है मसकट है दोस्तों और यहां चलता है रियाल हना बहुत इमेंगी मुद्रापकी है रियाल हो जाएगा अगला दिया गया कतर और कतर की राध्धानी क्या है दोहा है क्या है दोहा है यहां भी रियाल चलता है कमबोडिया का जो 20 सुप्रसिद्य मंदिर है यहां की राध्धानी है नहूम मेंब क्या है नहूम पेह यहां की राध्धानी है और रियाल यहां पी मुद्रे चलती है और अगला आप से दिया गया है उव्हित ρुपियाई के गरभाद करतें इनकी राधानी क्या है तो आपकी नए दिल्ली है क्या है नए दिल्ली है दोस्तों और अगला पॉ एंट आपकर दिया गया है लेकिन अगला कुण कल बता देंगे तो यहाधा हो जाएगा तो फिरट नहीं अजय कि